नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, yoga Jyotish hub YouTube channel में आप सबका स्वागत है। UGC yoga net तृतीय यूनिट है ये, जिसे हम NTA yoga net के तरफ से ये परीक्षा है और इसमें हम श्वेताश्वतर उपनिषद के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। श्वेताश्वतर उपनिषद का जो पाठ्यक्रम है उसके एक एक बिंदुओं को हम इस पूरा वीडियो में स्पष्ट करेंगे। जैसे पाठ्यक्रम है श्वेताश्वतर उपनिषद का, द्वितीय अध्याय लगा हुआ है, ध्यान योग की विधि क्या है और उसका महत्व, ध्यान के उपयुक्त स्थान, प्राणायाम का क्रम क्या है और उसकी महत्ता, योग सिद्धि के पूर्व के क्या लक्षण होते हैं, योग सिद्धि का महत्व और तत्वज्ञ, ये हुआ द्वितीय अध्याय से संबंधित है। फिर षष्ठम अध्याय एक और लगा हुआ है जिसमें परमेश्वर का स्वरूप और उसकी महिमा, भगवत प्राप्ति के उपाय, मोक्ष की प्राप्ति कैसे संभव है, इन सब को हम आज इस वीडियो में पढ़ेंगे और ध्यान से समझिए। और जो जो पढ़ाया जाएगा आपको श्वेताश्वतर उपनिषद का कहाँ क्या रेफरेंस है उसको भी देखकर समझाया जाएगा। तो ध्यान से प्रारंभ करते हैं श्वेताश्वतर उपनिषद के बारे में। पहले थोड़ा सा संक्षिप्त आप जान लीजिए। ये कृष्ण यजुर्वेदीय शाखा के अंतर्गत आता है। सबसे पहले ध्यान रखिए, कृष्ण यजुर्वेदीय शाखा के अंतर्गत है। इस उपनिषद में कुल छह अध्याय हैं। आपको पाठ्यक्रम में दो लगे हुए हैं, दूसरा अध्याय और छठा अध्याय, टोटल है छह अध्याय। 131 इसमें श्लोक हैं और ये आदि शंकराचार्य द्वारा प्रतिपादित ग्यारहवां उपनिषद में से एक है। दस उपनिषद जो पहले हमने वीडियो में पढ़े हैं वो दस हैं और ग्यारहवें में इनको लिया गया है श्वेताश्वतर उपनिषद को। और उपनिषद का जो नाम है वह ऋषि श्वेताश्वतर के नाम पर ही पड़ा है। ये अलग, इसको भी ध्यान रखिए, अलग नहीं है। और दूसरे अध्याय जो है उसमें सत्रह श्लोक है और जो द्वितीय अध्याय है उसमें कितने श्लोक हैं, सत्रह। द्वितीय अध्याय के अंदर सबसे पहला पॉइंट है ध्यान योग की विधि क्या है। आप वहां पर देखिए दूसरे अध्याय का अठारह नंबर के श्लोक में उसमें कहा साधक जो है वह गला, सिर और छाती को सीधा रखे और शरीर को सीधा रखते हुए इंद्रियों को पूरे मनोयोग से हृदय में संचित करे। ये क्रम आपको याद रखना है, परीक्षाओं में पूछा जाता है कि क्रम क्या है। साधक गला, सिर, छाती, इन दोनों तीनों को सीधा रखना, शरीर को सीधा रखना, इंद्रियों को पूरे मनोयोग से हृदय में संचित करना, यानी एकाग्र करके हृदय पर ध्यान करना।
और दूसरा फिर आता है अगला पॉइंट, ध्यान का महत्व क्या है। ध्यान के महत्व के लिए कहा गया ओंकार की नौका द्वारा, ओम ओंकार जो है उसको एक नौका का स्वरूप माने उपमा ली गई है, तो उसके समान ओंकार क्या एक नाव की तरह, जैसे अपने मुसाफिर है, कोई यात्री है, उसको दूसरे पार लगाने में नौका जो सहायक बनती है, वैसे ही ओंकार का जो जप है, ओंकार जो शब्द है, प्रणव का नाद जो है, वह भव प्रवाह से तैर जाता है व्यक्ति। भव यानी संसार सागर से वो उसको पार कर जाता है इस ओंकार रूपी शब्द के माध्यम से। ये महत्व बताया है ध्यान के लिए। और अगला पॉइंट आता है ध्यान के लिए उपयुक्त स्थान कौन सा होना चाहिए। तो दूसरे अध्याय का दस नंबर का आप श्लोक देखेंगे तो उसमें बताया ध्यान के लिए स्थान जो है वह समतल होना चाहिए, पवित्र होना चाहिए, कंकड़, आग, रेती और कोलाहल से तथा पनघट पानी ठहरा होना आदि से रहित होना चाहिए। ऐसा नहीं वहाँ बहुत ज़्यादा पानी रुका हुआ है जिससे जो मच्छर वगैरह जो होते हैं ना वो सब गंदगी ना हो, ठहरा हुआ पानी ना हो, चलता पानी हो सकता है। स्थान ऐसा हो जहाँ बिल्कुल समतल, साफ सुथरा, पॉल्यूशन रहित, यानी पवित्र का मतलब कोई भी उसमें प्रदूषण ना हो और आंखों को तकलीफ न देने वाला और वायु रहित स्थान होना चाहिए। बहुत तेज हवा का आवागमन नहीं होना चाहिए जिससे आपका ध्यान बाधित होता है। चले वाते चले चित्तम निश्चले निश्चलम भवेत् जो हम कहते हैं। दूसरा, आंखों को तकलीफ न देने वाला हो, ऐसा देखने से आंखों को एक आराम मिले, अच्छा महसूस हो, ऐसा स्थान आपका हो। अगला बिंदु आता है प्राणायाम के का क्रम क्या है। प्राणायाम का जो क्रम है उसमें प्राण और अपान का मिलन ही प्राणायाम है। ये दो प्रमुख है। प्राण जो है आपका कंठ से लेकर हृदय तक जो है, आपका नाक से हृदय तक जो रहता है वह प्राण है। अपान जो हृदय से लेकर आपका नाभि से लेकर के नीचे गुदा मार्ग पर्यंत ये जो स्थान है अपान, इन दोनों का ये दो तरह के प्राण है। एक तो आपका शरीर को प्राण दे रहे हैं, शक्ति दे रहा है, एक शरीर की गंदगी को बाहर निकालने का, इसलिए प्राण को जीवन माना, अपान को मृत्यु का प्रतीक माना। इन दोनों का मिलन प्राणायाम से पहले नाड़ी शुद्धि करना और जो सुबह, मध्य, सायं और अर्धरात्रि में करें, ये चार समय दे दिए हैं कि आपको सुबह करना, मध्यम में करना, सायं करना, अर्धरात्रि में करना। और इन प्राण और अपान का ध्यान रखते हुए इनका मिलन कैसे हो, इस रहस्य को जानते हुए करना। तो प्राणायाम से पहले क्या नाड़ी शुद्धि करना पड़ेगा। नाड़ी शुद्धि के चार समय बता दिए हैं, इनमें करें। और प्राणायाम के फिर तीन प्रकार बताए हैं।
कि पूरक मतलब श्वास लेना, रेचक मतलब श्वास छोड़ना और कुंभक मतलब श्वास को रोकना, लेकर भी छोड़ करके भी रोकने को बोलते हैं कुंभक। इस तरह के प्राणायाम के प्रकार कोई पूछे, तीन प्रकार हो गए हैं। प्राणायाम का क्रम बताया गया है, चार प्रकार का क्रम इसमें बताया, और उसके साथ साथ आपकी दिशा किस मुख होकर के आपको बैठना, पूर्व या उत्तरमुखी होकर प्राणायाम करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं आपके लिए। पूर्व की तरफ फेस करें या उत्तरमुखी होकर के बैठ करके आप प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए। इसके अतिरिक्त है प्राणायाम की महत्ता, इसका महत्व क्या है? तो चित्त स्थिर हो जाता है, इसका पहला लाभ है। जब हम प्राणायाम करते हैं, कहा ना, चले वाते चले चित्तम, जितना आपका प्राण चलेगा और चित्त भी उतना ही चलेगा। इसलिए चित्त को स्थिर करना है तो प्राण को स्थिर करें। तो यहाँ कहा चित्त स्थिर हो जाता है किससे? प्राणायाम का पहला महत्व तो ये सबसे बड़ा। फिर योग अग्निमय शरीर से, अब योग, योग की अग्नि जो बनती है उस मय शरीर में योगी को न तो रोग आते हैं, न बुढ़ापा आता है, न अकाल मृत्यु, न जरा न मृत्यु है, और उसकी आयु जो है वह दीर्घकाल वृद्धि होती है। इसलिए अकाल मृत्यु का भय उसको जो होता है, आकस्मिक जो मृत्यु आती है, यानी जिसे हम हार्ट अटैक कहते हैं, पैरालिसिस हो गया, बहुत आकस्मिक जो दुर्घटनाएं होती हैं, शारीरिक जो आदि से युक्त, वो नहीं होती। और ऐसा नहीं एक्सीडेंट नहीं होगा, वो तो होता है, पर अकाल मृत्यु जो होता है, अचानक आंतें फट जाना, फूड पॉइजनिंग से बड़ा अचानक हार्ट अटैक आ जाना, बहुत सारी कोई ऐसी बीमारी अचानक उठ करके वो वो अकाल मृत्यु न होना, न बुढ़ापा जल्दी से चेहरे पर, ऐसा नहीं बूढ़ा नहीं होगा व्यक्ति, होगा पर चेहरे पर परिलक्षित नहीं होता जल्दी से बुढ़ापा, तो न रोग आते हैं। ये प्राणायाम की महत्ता है जो प्राणायाम व्यक्ति करता है। तो ये बताया गया इसमें Shvetasvatara Upanishad. अब आती है बात योग सिद्धि के पूर्व के लक्षण क्या होते हैं। अभी आपका दूसरा ही अध्याय चल रहा है, इसमें दूसरे अध्याय का ग्यारह नंबर श्लोक के अनुसार क्या बताया कि योग का अभ्यास करते समय बीच में आने वाले, अब बीच में क्या आएगा, ओस, धूप है, सूर्य, वायु, अग्नि, जुगनू, बिजली और स्फटिक मणि और चंद्रमा के रूप में शुरू में ब्रह्म की अभिव्यक्ति कराते हैं। या आप जब अभ्यास करेंगे तो आप बीच बीच में ऐसा एक आपको ये दिखेंगे, जब आप उसमें प्राणायाम करते हैं, योग सिद्धि होने लगे, तो इनका एक अनुभव आपको सामने आएगा। और पंच महाभूतों के गुणों का अनुभव होना, जैसे ये भी आपका एक इसमें पूर्व लक्षण दिखाई देगा, जिसे हम सिम्टम्स कहते हैं। और नाड़ी शुद्धि हो जाने पर शरीर में एक हल्कापन आएगा, ये फील करोगे आप हल्कापन का। और प्राणायामात लाघवंच जो हम कहा जाता है कि इसमें हल्कापन आएगा। विषयाशक्ति का अभाव यानी असंशक्ति का भाव आ जाएगा, ये भी एक सप्त ज्ञान भूमिकाओं में से एक है, ये अपने आप में प्रकट होगा। तो फिर शरीर में चमक आएगा, ओज आएगा आपके अंदर, आवाज में माधुर्य आएगा, सुंदर गंध, शरीर में गंदगी जब नहीं है, मलिनता नहीं हो, तो शरीर में एक चंदन के समान ही आपके अंदर गंध, सुंदर गंध आपका आने लगेगा। मल मूत्र में कमी आदि है, आपकी पेशाब है, चाहे आपका शौच के लिए हम जाते हैं लेटरिन है, तो इनमें भी आपकी कमी आएगी। और ये सब योग की पहली सिद्धियां मानी जाती है, ये प्राथमिक सिद्धियां हैं, ये सबसे पहले आपको नज़र आएगा। तो इससे आप समझ जाते हैं कि हमारा जो योग जिस वे में हम चल रहे हैं, क्रम जो चल रहा है वो सही चल रहा है। और यदि ऐसा नहीं होता तो आप समझिए कि कुछ ना कुछ कहीं ना कमी हमारी रह रही है। तो इसके बाद अगला पॉइंट इसमें आता है, वह ये योग सिद्धि का महत्व एवं तत्वज्ञ। अब तत्वज्ञ क्या है, महत्व लक्षण हमने पढ़ा, अब महत्व के बारे में और तत्वज्ञ के बारे में जानें। दूसरा अध्याय चौदह और पंद्रह दो श्लोकों में आप देखेंगे तो उसमें आता है, जिस तरह मिट्टी से मलिन हुआ, मिट्टी से जब आदमी बच्चा खेलता है, काम करता है, मलिन हो जाता है, तो बिंब शुद्ध करने के बाद चमक उठता है। मिट्टी से मलिन हुआ बिंब, बिंब यानी आपका परछाई, चित्र जो प्रतिबिंब आपका बनता है, शुद्ध करने के बाद चमक उठता है। ठीक उसी प्रकार देहधारी जीव आत्मज्ञान का साक्षात्कार करने करके शोक से रहित हो जाता है। यहाँ आत्मज्ञान, और यहाँ पर जैसे कोई दर्पण है, दर्पण पर मिट्टी जमा हुआ है और आप उसके सामने खड़े हो जाएं मान लीजिए, और आपका प्रतिबिंब दिखाई नहीं दे रहा, और जब फिर उस मिट्टी को हटा दिया जाए वहाँ से, और फिर आप देखेंगे आपका चित्र, आपका प्रतिबिंब जो बनता है वो बहुत स्पष्टता से दिखाई देता है। पहले बिंब में दोष नहीं था, दर्पण में कोई दोष नहीं है, आप में दोष नहीं है, पर कहाँ उसके बीच में एक पर्दा आ गया, किसका? मिट्टी का। उस मिट्टी को हटाया, इसीलिए कहा वो अज्ञान रूपी जो बीच में आपके शरीर के बीच में और जीव आत्मा के बीच में आता है, तो उसको हटाने के ऊपर फिर जो क्या होगा, शोक से रहित हो जाता है। योगी स्वयं दीपक के समान प्रकाशित होकर आत्म तत्व भाव से ब्रह्म तत्व का साक्षात्कार करता है और तब वह विशुद्ध देव को पहचान कर सभी पापों से मुक्त हो जाता है, जिसे हम योग दर्शन में पढ़ते हैं द्वितीय अध्याय में, योगश्चित्त वृत्ति निरोधः। अगला ही सूत्र आता है, जब चित्त की वृत्तियां जब निरुद्ध हो जाती हैं तो क्या होता है? तदा द्रष्टु स्वरूपे अवस्थानम, तब दृष्टा जो है वह अपने स्वरूप में स्थित हो जाता है। वही बात यहाँ पर है, जब व्यक्ति तत्वज्ञ हो जाता है, तत्व को यानी उसका सार को, जीवन के रहस्य को जान जाता है, तो वह अपने आप में आ जाता है, वह पूर्ण हो जाता है और वह देव को पहचान जाता है और सभी पापों से मुक्त हो जाता है। ये योग सिद्धि का महत्व हुआ। तो यहाँ तक आपने जान लिया। अब बात करेंगे षष्ठम अध्याय की। छठा अध्याय में क्या कहा? देखो, विषय में कठिनाई नहीं है, ज़्यादा नहीं है, पर आप इनको जो जो बताया जाए उस क्रम से आप याद करिए। परमेश्वर का स्वरूप और उसकी महिमा, ये सबसे पहले एक पॉइंट आता है। और इसमें छठा अध्याय पहला तीसरे तीन श्लोकों को आप ध्यान से, आपके पास टेक्स्ट बुक होगी तो उनमें से देखिए। मेरा काम है इसमें अर्थ, क्योंकि श्लोकों को यदि मैं यहाँ पर लेकर आऊँगा तो समय ज़्यादा जाएगा, हो सकता है शायद उनसे आपका कोई, पर वास्तव में उनको आप अपने आप देखिए, क्योंकि श्लोकों के शब्दों को भी लिया जा रहा है और समय मिलेगा तो एक एक श्लोकों को भी हम कमी पढ़ाएंगे, पर अभी एक सार रूप में है और जो विषय के बिंदुओं के साथ आपको हम दे रहे हैं। छठे अध्याय का एक और तीन श्लोकों में के अनुसार कुछ विद्वान स्वभाव को जगत का कारण बताते हैं कि मनुष्य का स्वभाव है, स्वभाव के कारण ही ये जगत का कारण, जैसे ब्रह्म का अपना स्वभाव है, उसने सृष्टि रचना की, वो प्रलय होगा, वो उसका स्वभाव जैसे होता है। और मोहग्रस्त हो कुछ लोग काल को कारण बताते हैं कि काल जो है वह को कारण बताते हैं। काल से क्या आयु बढ़ती है, जिसे हम आयु की गणना करते हैं, उससे एक दिन कारण बनता है, काल आता है। ये सब महिमा भगवान की ही है, यानी सृष्टि और प्रलय ये दोनों जो कार्य हैं ये भगवान के ही हैं, जो ज्ञान स्वरूप और काल का भी करता है, परंतु जो ज्ञान का स्वरूप है और काल का भी करता है, जो निष्पापत्व आदि गुणों से युक्त है, जो सर्वज्ञ है। ये उसकी महिमा बताई जा रही है। परमेश्वर इस प्रकार का है कि वह इन इन गुणों से युक्त है और उसकी महिमा बताई है। वो निष्पापत्व है, पापों से रहित है, गुणों से युक्त है और वह सर्वज्ञ है। ये बातें यहाँ कही गई है। और उसके अतिरिक्त बताया इसमें, जिससे क्या होता है, प्रेरित होकर ही वह पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश जगत की रूपी कार्य चल रहा है। ये पंच महाभूत जो है उसी के आदेशानुसार कार्य कर रहे हैं। परमेश्वर ने सृष्टि का निर्माण करके दोबारा से निरीक्षण किया। ये इन श्लोकों में लिखा हुआ मिलता है श्वेताश्वतर उपनिषद में। परीक्षार्थी जो होता है, विद्यार्थी जो होता है, उसे एग्जाम के लिए जो लिखा है पहले तो उसको वैसा एज it is याद करे। अपनी पर्सनल कोई भी अपनी व्याख्या नहीं बनाना, वो आप अपने लेवल पर करते रहिए, पर परीक्षा में वही लिखना जो पुस्तकों में लिखा है, मैं वही बता रहा हूँ फिलहाल के लिए, इसलिए बीच में बहुत ज़्यादा व्याख्यान मैं इसमें नहीं करूँगा। उसके बाद जड़ और चेतन, ध्यान रखना, जड़ और चेतन यही प्रकृति और पुरुष है। जड़ और चेतन को मिलाकर उन्होंने जगत की रचना की। फिर क्या होता है, जगत बनता है, इन्हीं से तो आगे सृजन चला, महतत्व निकला, फिर आगे और, है ना। तो वो आप क्रम जानते हैं सांख्य योग का, योग दर्शन का, सेम वही बातें होती हैं, थोड़े शब्दावली का ध्यान रखना। इसलिए हमें उस परमेश्वर का चिंतन मनन करना चाहिए। यहाँ कृतज्ञता भाव बताया है, यदि व्यक्ति जान जाए और उन्होंने ये काम किया है तो हमें उनके प्रति एक कृतज्ञता भाव रखना है। चिंतन और मनन उन्हीं का करना चाहिए। ये जगत और सृष्टि कैसे रचा गया और इसका रहस्य को जानने की कोशिश करना चाहिए। तो ये इसमें कहा। अब आता है अगला बिंदु, भगवत प्राप्ति के उपाय क्या हैं। भगवान को मान लीजिए प्राप्त करना है तो क्या बताया उपाय श्वेताश्वतर उपनिषद में। तो तीन मुख्य साधन बताए गए हैं कि इन तीन माध्यमों से आप उनकी प्राप्ति कर सकते हैं, या परीक्षाओं में आ सकता है प्रश्न। पहला है क्रम, कर्म के माध्यम से, फिर दूसरा है उपासना, तीसरा है ज्ञान। ये कर्म, उपासना, ज्ञान, ये तीन प्रकार के योग ही तो हैं जो हम बार बार पढ़ते हैं। कर्म योग, भक्ति योग और ज्ञान योग, वो तीनों ही योग हैं। इनको नाम देखिए, यहाँ उन्होंने उपासना की है भक्ति योग को, ज्ञान के आगे योग ने लगाकर ज्ञान लिखा, कर्म को आगे योग न लगा के कर्म लिखा। पर ये तीनों जब व्यक्ति तीनों अच्छे से कर लेता है तो राजयोग की प्राप्ति हो जाती है। वही अगला जो बिंदु बनता है वह है मोक्ष की प्राप्ति, यानी राजयोग की प्राप्ति क्या है, इनसे पूर्णतः आगे निकल जाना। पर ये पहले उपाय इनके माध्यम से निकलना पड़ेगा। ईड़ा, पिंगला, सुषुम्ना, ये तीन प्रकार की जो नाड़ियां हैं वही कर्म योग, भक्ति योग और आपका ज्ञान योग है। ये तीनों जब एक्टिव होती है, तीनों जागृत होकर के मध्यस्थ बनता है, तभी राजयोग यानी मोक्ष का मार्ग खुलता है। मोक्ष प्राप्ति के लिए कहा छठे अध्याय तेरह नंबर के अनुसार, जब साधक नित्यों में नित्य जो परमानेंट है उसमें परमानेंट यानी परमानेंट यानी नित्य, जो सदा रहे। चेतन तत्वों में चेतन की सब जीवों का दाता है और जो सांख्य योग द्वारा जानने योग्य है। सांख्य मीन्स ज्ञान योग के द्वारा जानने योग्य है। सांख्य मतलब 25 तत्वों के द्वारा जानने योग्य है। ऐसे सर्व के कारण रूप देव को जानकर मनुष्य सभी बंधनों से छुटकारा पा लेता है। ये मोक्ष की जो प्राप्ति है, जहाँ मोक्ष का क्षय होता है मोह का, तो वो इनके माध्यमों से होता है, ये इन्होंने यहाँ पर बताया है। और इसके साथ साथ आपका वीडियो कैसा लगा वो आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी के साथ फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।